तो क्या हाल चाल है, सब बढ़िया। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी बच्चों को FYUP Sem-1 2023 से 2026 या 27 सेशन आप सही कह, कह सकते हैं। और आप सभी बच्चों का AEC का पेपर यानी कि एबिलिटी एनहेंसमेंट कोर्स में अगर आपने हिंदी रखा हुआ है तो हिंदी में आज का हमारा टॉपिक होने वाला है वो है सम्प्रेषण, यानी इंग्लिश में जिसे कम्युनिकेशन कहा जाता है। तो ये हम लोग पढ़ने वाले हैं। इसके एक या आ, कह सकते हैं इसके बाद एक और लेक्चर आएगा जिसमें आप सभी बच्चों को जो टॉपिक है सम्प्रेषण वो कंप्लीट खत्म हो जाएगा। तो आप सभी बच्चे अपने अपने सिलेबस से मिला लीजिएगा और अच्छे से अपने एग्जाम की तैयारी करिएगा। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर अगर न्यू आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि इसी प्रकार पल पल की हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram ग्रुप, Facebook page का लिंक मिलेगा, जहां जुड़ जाइए ताकि किसी प्रकार अपडेट आएगा तो सबसे पहले वहां पर आपको शेयर कर दिया जाएगा। देखिए सबसे पहला सम्प्रेषण, इसे इंग्लिश में क्या कहते हैं, कम्युनिकेशन कहा जाता है। जैसे अगर कोई बच्चा इंग्लिश में रख रहा हो तो उसे कम्युनिकेशन पढ़ना पड़ेगा, उसे हमारे पास हिंदी में पढ़ना है। सम्प्रेषण नाम ही बस हिंदी में थोड़ा टिपिकल है, बस अदरवाइज बहुत अच्छा है। क्या है, इसे कहते हैं कम्युनिकेशन। और इसके जो हमारे पास प्रकार होते हैं, ठीक है, देखिए प्रकार अलग होता है, रूप अलग होता है, तो ये चीज भी हम लोग इसमें चर्चा करने वाले हैं। तो सम्प्रेषण क्या है, इसके प्रकारों का हमें वर्णन करना है। सबसे पहले सम्प्रेषण जानने की कोशिश करते हैं। देखिए सम्प्रेषण का जो सामान्य अर्थ होता है वो एक स्थान से, मतलब नॉर्मली अगर हम लोग जनरली अपने लोकल भाषा में बात किया जाए, एक स्थान से दूसरे स्थान तक किसी भी वस्तु को या फिर अगर हमारे पास विचारों को भेजना है तो वो क्या कहलाता है, सम्प्रेषण यानी कि कम्युनिकेशन कहलाता है। किंतु इसके विशिष्ट अर्थ के अंतर्गत अगर हम लोग डीपली थोड़ा जाए ना तो हम लोग समझेंगे कि सारे के सारे आपके समस्त भाव एवं आपका जो सारा का सारा विचार उसमें सम्मिलित किया जा सकता है, जिन्हें एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाता है, यानी कि उसे क्या कहा जाता है, संप्रेषित करता है। और यह एक प्रक्रिया है। इसी प्रक्रिया के माध्यम से क्या होते हैं, हमारे जैसे भाव विचार आदि का आदान प्रदान होता है, यही संप्रेषण है। मतलब अगर आप जनरली अपने भाषा में कहें तो भाई हमारे विचार यानी हमारी जो फीलिंग्स है वो हम दूसरों को शेयर करते हैं। भाई आप लिख के बोलिए, इशारा से बोलिए, आप कह सकते हैं आप लिख दीजिए, बोल के बताइए, ये सब के सब क्या होता है, कम्युनिकेशन का पार्ट होता है, यानी कि संप्रेषण। क्योंकि आप अपने विचार जो है या तो लिख के बताइएगा, या तो इशारे से बताइए, या तो बोल के बताइएगा। तो ये सब के सब हम लोग क्या करते हैं, अपने भाव को जो प्रकट करने का जरिया होता है वो कम्युनिकेशन हमारा उसका एक पार्ट होता है, इसलिए ये हमारे पास यहाँ पर बताया हुआ है। तो इसका देखिए तोड़ेंगे तो सम मतलब होता है सम्यक, मतलब प्रत्येक के पास, या फिर कह सकते हैं बराबर कह सकते हैं। प्रेषण मतलब होता है प्रेषित कर यानी भेजना होता है। इस प्रकार अगर इसका सामान्य अर्थ निकाले तो कहा जाता है कि विशिष्ट विचारों को विशिष्ट विधि से विशिष्ट स्थान तक क्या से भेजना है, कहने का यानी किसी पार्टिकुलर जगह पे किसी को मैसेज भेजना है तो भाई यही हमारा क्या कहते हैं, कम्युनिकेशन। जैसे अगर मैं आपसे बच्चों कॉन्टेक्ट कर रहा हूँ या फिर मैं से जुड़ा हुआ हूँ तो आपसे बच्चे मेरी बातों को समझ रहे हैं, सुन रहे हैं, तो हम लोग एक दूसरे से क्या करें, कम्युनिकेट कर रहे हैं। किसके थ्रू बात कर रहे हैं, तो भाई हो सकता है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हमारे पास यूट्यूब है जिसके थ्रू हम जुड़े हुए हैं। तो इस प्रकार हमारे पास अगर आपसे पूछा जाए कि भाई सम्प्रेषण क्या है, तो इसका परिभाषा आप समझा के, क्योंकि आपके पेपर में देखिए एसी का पेपर जो होगा वो मे भी शायद पचास नंबर का पेपर दिया होगा सिलेबस में तो इतना हार्ड तो क्वेश्चन है, लेकिन ये क्वेश्चन बड़े बड़े आते हैं। पूछेगा सम्प्रेषण तो भाई दो लाइन लिखने से तो नहीं चलेगा। अगर आपसे कोई पूछे कि भाई भाषा क्या होता है, बताइए क्लास आप क्लास में क्लास टेन तक भाषा पढ़ चुके हैं, उसके बाद इलेवन ट्वेल्थ आपको छूट गया होगा, फिर उसके बाद आपको ग्रेजुएशन में पड़ेगा तो बताइए अगर आपको भाषा पूछे क्या आप बोलिएगा कि भाषा क्या आचार विचार प्रदान करने साधन नहीं, आप उसको डेप्थ में लिखिएगा तो उसी प्रकार हमारे पास क्या है, सम्प्रेषण है। तो सम्प्रेषण को इस तरह आपको क्या करना, बना बना के बड़ा करके लिखना है। अगला देखिए इसी में अभी खत्म नहीं हुआ है, इसमें देखिए क्या है, इस प्रक्रिया में जब कोई व्यक्ति क्या करता है, अन्य किसी व्यक्ति से संबंध स्थापित करता है, यानी कांटेक्ट करता है, अपने विचारों का आदान प्रदान करता है, तो यही मेथड जो है वो क्या कहलाता है, संचार कहलाता है। यानी भाई किंतु एक ही व्यक्ति अगर एक से अधिक बहुत सारे यानी बड़े लेवल पर लोगों से कांटेक्ट हो जाएगा तो ये क्या कहलाता है, जनसंपर्क, यानी इसे मास कम्युनिकेशन के नाम से जाना जाता है। और जनसंपर्क में आने के लिए विचारों को प्रेषित करना है, तब वो व्यक्ति संचार की अपेक्षा क्या कहलाता है, जनसंचार की श्रेणी में आता है। यानी आप किसी एक आदमी दो आदमी बात करिए तो संचार हो सकता है, लेकिन बड़े पैमाने पर जब बात किया जाता है वो जनसंचार यानी मास कम्युनिकेशन कहा जाता है। इसमें बहुत से व्यक्तियों का समूह होने से व्यापक और विस्तृत प्रक्रिया बन जाता है। यानी देखिए अगर आप जैसे कह सकते हैं जैसे ये यूट्यूब है, ठीक है, यूट्यूब के थ्रू क्या हो रहा है, मैं आपसे बच्चों को दो बच्चों को मान लीजिए मैं बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, इससे क्या हो रहा है, बहुत बड़े लेवल पे बच्चों से क्या मैं जुड़ पा रहा हूँ। लेकिन अगर पार्टिकुलर किसी बच्चों को पढ़ाना रहेगा तो हो सकता है दस बीस इस तरह तो नहीं जुड़ पाऊंगा। इसलिए एक प्रकार से मास कम्युनिकेशन बड़े लेवल पर काम करता है। एक व्यक्ति आम जनता से संपर्क कह सकते हैं यहाँ पर स्थापित करने में प्रत्यक्ष रूप में सफल नहीं होता, अतः वो क्या करता है, दूरदर्शन, जैसे आपको मालूम होगा पहले डीडी नेशनल चलता था, अगर आपके घर में होगा टीवी में देखिए कह सकते हैं चैनल भी है डीडी नेशनल के नाम पे, रेडियो होता था। इस प्रकार के माध्यम से लोग क्या करते थे, जुड़े रहते थे। क्योंकि पहले जमाने में अगर जाइएगा तो भाई 1990 2000 के दशक में अगर चलिएगा, हम 2000 के टाइम में चलेंगे, उस टाइम क्या था भैया, किसी घर में होता ब्लैक एंड व्हाइट टीवी था जैसे हमारे घर में था, तो उस टाइम क्या होता दो ही चैनल आते थे, डीडी न्यूज आता था, डीडी नेशनल आता था। लेकिन उसी में देखने के लिए लोग भाई आसपास के इलाके सब के सब लोग देखते थे, आराम से बैठ के देखते थे। तो ये रेडियो तथा जो कह सकते हैं दूरदर्शन है, ये संचार का हमारे पास क्या सर्वोत्तम क्या उदाहरण भी यहाँ पर आपको बताया गया है। तो सबसे पहले आशा करूंगा आप सभी बच्चों को सम्प्रेषण यानी कम्युनिकेशन वो कंप्लीट आसाम से समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब देखिए इसके क्या है प्रकार है, इसके प्रकार मतलब टाइप्स, पेपर में पूछा गया वो सवाल है, सम्प्रेषण के प्रकार बताइए, टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन क्या क्या है। तो सबसे पहले देखिए एक होता है हमारे पास औपचारिक, एक होता है अनौपचारिक। अनौपचारिक मतलब इनफॉर्मल और औपचारिक मतलब फॉर्मल। जब आप किसी से जैसे अगर मान के चलते हैं कोई अगर आपके पास अधिकारी है, मान के आप, आपके, आपके सामने कोई आईपीएस अधिकारी, क्या आप नॉर्मली अपने भाषा में बात करिएगा दोस्तों से? नहीं, उनसे उनसे उस भाषा नहीं, आप उनसे क्या करिएगा, एक आदरपूर्वक बात करिएगा। तो आदरपूर्वक बात जो होता है वो औपचारिक होता है, लेकिन अपने दोस्त से मजाक वजाक से बात करते हैं वो अनौपचारिक में काउंट होता है। इसी प्रकार हमारे पास देखिए ये क्या होता है, एक हमारे पास बांटा गया सम्प्रेषण प्रकार, एक होता है अनौपचारिक, एक औपचारिक, और भी कैटेगरी हमारे पास।
जब एक समूह में किसी भी, यहाँ बताया हुआ है, किसी को किसी भी बात करने की आज़ादी हो, यानी आप आराम से बात कर सकते हैं, तो उसे ग्रेप वाइन सम्प्रेषण या फिर अनौपचारिक भी कहा जाता है, ठीक है, हिंदी में से कहा गया है। तो ग्रेप वाइन सम्प्रेषण में कोई अनौपचारिक वैज्ञानिक तरीके से बात नहीं की जा सकती, इसमें सब आज़ाद है। जैसे जब स्कूल में अवकाश होता है, छुट्टी होता है, तो सब बच्चे आज़ाद से अपने दोस्तों से मस्त चिल आउट करके बात करते हैं, यही क्या कहलाता है हमने अनौपचारिक। और औपचारिक क्या कहलाएगा, जब आप किसी से फॉर्मल होकर बात, जब किसी अधिकारी से कोई जूनियर बात करेगा, सीनियर बात करेगा, एक फॉर्मल रूप में बात करेगा, तो ये हमारे पास किसमें काउंट होता है, औपचारिक में। तो आशा करूंगा कि आप सभी बच्चों को औपचारिक और अनौपचारिक का जो डिफरेंस होता है, अंतर होता है, वो किसी को समझ में दिक्कत नहीं आया होगा। एक हमारे पास देखिए क्या, एक तरफा यानी इसे वन वे सम्प्रेषण किसमें कहा जाता है, जब संदेश क्या होता है एक तरफ से ही होता है, मतलब एक ही तरफ से कोई संदेश आ रहा है तो वो एकल या फिर वन वे सम्प्रेषण होता है। इसमें भेजने वाले संदेश भेजते हैं और प्राप्तकर्ता उसे ग्रहण कर लेते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तो समझिए कोशिश करिएगा, कक्षा में अध्यापक ने बच्चों को बोला कि वे खड़े हो जाए, तो बच्चे खड़े हो जाते हैं तो वन वे, लेकिन कोई बच्चा क्या बोलता है, सर आप भी खड़े हो जाए, नहीं, तो एक ही तरफ का जब संदेश आएगा तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, एक तरफा या फिर वन वे सम्प्रेषण कहा जाता है। इसी तरह देखिए हमारे पास दुई तरफा यानी कि टू वे सम्प्रेषण, जब दो व्यक्ति आपस में बातचीत करते हैं तो उनमें तर्क वितर्क होगा, यानी भैया बातचीत होगा, बोलेगा ये करो वो करो, अर्थात प्राप्तकर्ता और जो भेजने वाला होता है दोनों ही शामिल होते हैं। जैसे अध्यापक कक्षा में बच्चों से प्रश्न पूछते हैं, बच्चा उसका जवाब देता है, तो ये क्या हो गया, टू वे हमारे पास क्या हो गया, सम्प्रेषण हो गया। एक अगला हमारे पास अंतर्व्यक्तिगत सम्प्रेषण, यानी जब व्यक्ति अपनी इच्छाओं के बारे में सोचता है और उसे क्या करता है, अंततः व्यक्तिगत सम्प्रेषण कहते हैं। यानी जब अपनी इच्छा के बारे में सोचेगा तो उसे क्या कहेगा, अंतर्व्यक्तिगत। जैसे एग्जाम्पल है, दूसरे शब्दों में जो व्यक्ति खुद से, यानी अपने शब्दों में कहा गया, लेकिन दूसरे शब्दों में जब व्यक्ति क्या करता है, खुद से प्रश्न करता है, तो वो क्या कहलाता है, व्यक्तिगत सम्प्रेषण कहलाता है। और अंदर से होगा तो ये हो जाएगा अंतर्व्यक्तिगत हो जाएगा। जैसे उदाहरण परीक्षा में बताया गया, परीक्षा कक्षा में जाने से पहले विद्यार्थी क्या करता है, खुद से बात करता है। अब आप बताइए जब खुद से बात करेगा हमारे पास तो ये किसमें काउंट होगा, भाई खुद के बारे में खुद से सोचेगा तो ये अंतर्व्यक्तिगत सम्प्रेषण में होगा। हमारे पास इसी तरह देखिए है एक अंतर व्यक्तिगत सम्प्रेषण, यहाँ पर यानी जब दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच में क्या होगा, बातचीत होगा, अर्थात जब हम दूसरे की इच्छाओं के बारे में बात करते हैं तो वो क्या सम्प्रेषण क्या कहलाता है, अंतर व्यक्तिगत सम्प्रेषण कहलाता है। उदाहरण जैसे मनोवैज्ञानिक के बारे में बताया गया, साइकोलॉजिस्ट और परामर्शी शायद फिलोसॉफिस्ट होगा, हमेशा दूसरों के बारे में बताते हैं, अतः यह क्या कहलाएगा, इन दोनों के बीच में जो बातचीत होगा वो क्या कहलाएगा, अंतर व्यक्तिगत सम्प्रेषण कहलाएगा। अगला हमारे पास यहाँ पर है शाब्दिक सम्प्रेषण, यानी शाब्दिक सम्प्रेषण में सदैव जो होता है वो भाषा का प्रयोग होता है। यहाँ पर शाब्दिक सम्प्रेषण तब होता है जब मौखिक, यानी आप मुंह से किसी को बोल के क्या करिएगा, अभिव्यक्ति के द्वारा अपने शब्दों को क्या करिएगा, प्रस्तुत करिएगा। और ये हम अपने दैनिक जीवन में सबसे ज्यादा यानी शब्दों को इस्तेमाल करिए, जैसे अब मैं भी कुछ बोल रहा हूँ तो भाई ये शाब्दिक सम्प्रेषण ही होगी हमारे पास। एक आ जाएगा अशाब्दिक, यानी जब आप लोग क्या करिएगा, भाई लिख के दिखा दीजिएगा या फिर इशारा के थ्रू समझाइएगा, ये हमारे पास क्या हो, अशाब्दिक, यानी इसमें लिखना नहीं है भाई, खाली मुंह से चलिए इशारा कर दीजिए, कूट भाषा का कोड कोडिंग लैंग्वेज इस्तेमाल करेंगे तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, अशाब्दिक हो जाएगा।
एक हमारे पास है बोलना और सुनना, यानी कि स्पीकिंग और जिसे लिसनिंग कहा जाता है। इस प्रकार के संप्रेषण में क्या होता है, अंत प्रक्रिया में आमने सामने आती है, शिक्षक के सामने छात्र बैठ के सुनते हैं यहाँ पर, और अनेक ऐसे अवसर भी आते हैं जब विचारों तथा भावनाओं के संप्रेषण में साझेदारी होती है। शिक्षक अपनी आंखों से कक्षाओं का क्या नियंत्रण रखता है, अपने हाव भाव से संप्रेषण को प्रभावी बनाता है। भावनाओं का जो संप्रेषण होता है वो अशाब्दिक अंत प्रक्रिया से ही होता है। कभी-कभी अनुभूतियों की अभिव्यक्ति करता है। छात्र सुनने की क्रिया में क्या होता है, जो उसके श्रव्य मतलब सुनने वाली जो इंद्रिय होती है और मानसिक एकाग्रता को सक्रिय रखता है। नहीं देखिए जब कोई टीचर जब पढ़ाएगा, जैसे मैं ही पढ़ा रहा हूँ, आप सही बच्चे अपना ध्यान अगर एक जगह नहीं रखिएगा, कानों को एकदम स्थिर नहीं रखिएगा, तो आपका माइंड क्या सकते हैं यहाँ पर हटेगा और आपको फिर समझ नहीं आएगा कि मैं क्या बताऊँ। तभी संप्रेषण क्या होता है सार्थक, यानी अगर संप्रेषण को सार्थक करना है, जिसे माना जाता है, देखिए यह मेरा भी ऐसा पॉलिसी मैं कह सकते फिलोसफी मानना है कि एक अच्छा स्टूडेंट वही होता है जो अच्छा लिसनर होता है, जो सुनेगा वही देखिए काम करके आए। भविष्य में देखिए आप सही बच्चों को अगर ग्रेजुएशन पास होना है, जिस भी प्रॉब्लम करते हैं झारखंड में, तो आप सही बच्चों को देखिए पॉलिसी याद रखना है कि भाई जो भी आपको जहां से भी इंफॉर्मेशन मिल रहा है उस इंफॉर्मेशन को पूरा सुनिए। उसके बाद अगर कोई समझ नहीं आता तो भाई आपके लिए कमेंट सेक्शन ओपन रहेगा, आप कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं रिप्लाई नहीं कर पाऊंगा, नो डाउट नहीं कर, नहीं कर पाऊंगा, टाइम नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ कभी ना कभी मैं आप सभी बच्चों को एकदम कोई अलग वीडियो में आके ये बात समझा के, जैसे अगर इसमें कोई डाउट रहता है तो मैं नेक्स्ट वीडियो जरूर लेकर आऊंगा ताकि मैं आपसे बच्चों को समझा पाऊं। तो यहां पर हमारे पास क्या होता है, बोलने में विचार होते हैं और उसकी अभिव्यक्ति करता है। सुनने में अभिव्यक्ति पहले जिसमें विचार को बोध होता है, इसमें क्रियात्मक पक्ष होता है। यानी आपको अगर अच्छा बोलना है, अच्छा या फिर जो बोलने वाला कोई बोल रहा है, मैं बोल रहा हूं, तो आपको अच्छा लिसनर भी बनना पड़ेगा। इसलिए बोलना और सुनना क्या होता है, यह भी हमारे पास संपर्क, सॉरी, संप्रेषण के क्या होते हैं, प्रकार के अंतर्गत आते हैं। अब हमारे पास है देखिए लिखना और पढ़ना, यह हमारे पास यह संप्रेषण प्रवाह बोलने सुनने के, बोलने और सुनने के क्या होते हैं यहाँ पर समान होते हैं। इसमें क्या होता है, अंत प्रक्रिया जो होती है वो अप्रत्यक्ष रूप में लेखक यानी जो लिखने वाला और पाठक यानी पाठक में होती है। भाषा के संकेतों एवं चिन्हों में जो पाठक को अनुभव प्रदान किए जाते हैं, भाषा के माध्यम से विचारों तथा भावनाओं को समझता है। पाठक क्या करता है, पहले अपने कह सकते हैं पहले भाषा के माध्यम से अभिव्यक्ति होती है और उसके बाद उसके विचारों को वो समझता है यानी सुनता है और उसके बाद वो लिख सकता है। तो भाषा क्या करता है, हमारे पास हमारे विचार एवं भावनाओं को संप्रेषण करने का एक माध्यम होता है और इसमें हमारे पास जो हमारा ज्ञानात्मक पक्ष है वो हमारे पास इसमें अधिक होना चाहिए। अगला देखिए हमारे पास विजुअलाइजिंग ऑब्जर्वेशन, यानी कहा जाए तो दृश्य परीक्षण। एक निरीक्षक भौतिक रूप से उत्पादक से अलग होता है परंतु उसमें विचार दर्शाया जाता है, इसका संप्रेषण होता है। दूरदर्शन तथा फिल्म द्वारा इस प्रकार संप्रेषण किया जाता है। नाटकीय विधि द्वारा भी आप क्या कर सकते हैं, भावनाओं को, यानी अगर कहा जाए जैसे कोई नाटक है, देखिए जैसे पहले मूवी बनता था, आप कमेंट बॉक्स में पहले बताइएगा कि भाई भारत की सबसे पहले वाली जो कह सकते हैं फिल्म थी वो क्या थी, आपको बताना पड़ेगा। क्योंकि जब फिल्म बनता था तो भाई उसमें कोई आ, कह सकते हैं ऑडियो रिकॉर्ड नहीं किया जाता था, वो बस इशारों के थ्रू, जैसे आपने कठपुतली का वो डांस या कोई कह सकते हैं नाटक देखा होगा, उसमें देखिए इशारों के थ्रू बहुत सारा चीज समझ आता है। तो हम अपने दृश्य निरीक्षण यानी विजुअलाइजिंग ऑब्जर्वेशन करके उस भाव को समझ सकते हैं। तो ये हमारे पास कहलाता है यहाँ पर दृश्य, यहाँ पर निरीक्षण कहलाता है। आज की इस वीडियो में हमने संप्रेषण पढ़ लिया, सम्प्रेषण के प्रकार पढ़ लिए। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपसे बच्चों को सम्प्रेषण के जो रूप होते हैं वो पढ़ाऊंगा, सम्प्रेषण की विशेषताएं बताऊंगा, सम्प्रेषण का महत्व क्या है यानी कम्युनिकेशन महत्व क्या है, क्योंकि यहां से पेपर में हमेशा देखिए आपको सवाल पूछा जाता है। तो अगर आपको आज का हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को दोस्तों को शेयर करने में कोई भी कमी नहीं होनी चाहिए। आप जिस भी मीडियम में कह सकते हैं, जिस भी माध्यम से अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जुड़े हुए हैं, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है आपके पास, व्हाट्सएप है, Telegram है, शेयर कर दिए दोस्तों के साथ, ताकि हर बच्चा देखिए एग्जाम में 50 में 50 स्कोर कर पाएगा। अगर आप सभी बच्चे देखिए पढ़ के चल जाते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ वास्तविकता, भाई मैं इतना दिन से बना रहा हूँ वीडियो में नॉलेज हो गया कि भाई कौन सा सवाल आता है कौन सा, इसलिए मैंने आपसे बच्चों को टॉपिक के हिसाब से देखिए मैंने आपसे बच्चों को क्वेश्चन सेट कर बताया कि पेपर में आपको ये सब सवाल पूछा जाएगा। तो अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करने में कमी मत करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।